ये हैं है फ्रेंट्स चंद प्रक्रण के अंतरगत आज हम पढ़ रहे हैं शिकरेनी चंद बच्चो ये हैं वर्णिक चंद है वर्णिक चंद में वर्ण गिने जाते हैं वर्णों की गणना यमात राज भान सलगम इस सुत्र के आधार पर होती है गण इस प्रकार है यगण मगण तगण रगण जगण भगण नगण सगण नेक्स्ट लगू तथा गुरू रश्व दिर्ग वर्णों की गणना इस प्रकार है अक प्रत्यहार की मात्रा वाले वर्ण लगू तथा आ, ई, उ, ए, आ, ऐ, ओ, अ, उ, इनकी मात्रा की वर्ण गुरू होते हैं विसर्ग तथा अनुस्वार से पूरुवर्ती वर्ण पड़ पूर्थात चर्ण पोर्ती के लिए चरण के अंतिमवर्ण को गुरु माल लिया जाता है फिर आता है बच्चों यती यती वीराम को कहते हैं को शनौक को चारण करते समय जहां विराम होता है, उस वर्ण पर यती होती है, ये तो हुए बच्चों हमारे वर्णिक चंद पर लागू होने वाले कुछ नियम, बच्चों, अम मैं समझती हूं, चंद आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे, क्योंकि चंद बहुत असाम है, बस एक बार हमें समझना है, च शिखरिणी चंदह, रसे रुद्रेश्चिनना यमन सभु लाग है, शिखरिणी, बच्चों, जिस श्लोक के प्रतेक चरण में क्रम्श है, यगण मगण नगण सगण भगण, तथा, एक लगू, एक गुरु, वर्ण के क्रम से, स सत्रह वर्ण होते हैं, वहां शिखरिणी चंद होता है, इस चंद में बच्चों, छटे तथा, ग्यार्वे वर्ण पर यती होती है, रसही, रसही का अर्थ है, छटे वर्ण पर, रस्छे कहे गए है, तथा, रुद्र, ग्यारह कहे गए है, ठीके, यसे श्लोकस्य प्रतेकम पादे चर्णे वा क्रम्ष है यगण मगण नगण सगण भगण एते गणह पुनहे एक है वर्णहे लगु तथा अंतिमों वर्णहे गुरुष्चे भवती इत्थम एव सब्त दश वर्णह संती पुनहे तत्र शष्ठे एका दशी वर्णे चे यतिर भवती तत्र शिखरिणी इती चंदो भवती तो बच्चो हम यहाँ पर पहले वर्ण गिनते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह तेरह है चौदह है पंदरह है सोलह है सत्रह है अर्थार सत्रह है वर्ण गण इस प्रकार से है बच्चो यगण मगण नगण सगण भगण यगण यमाता मगण मातारा नगण नसल सगण सलगम भगण भानस ले लगू गू गूरू यह हमारे सत्रह है वर्ण होगे बच्चो रे सैरू द्रैश चिन्न यामान साभैला गहे शीखरी अर्णी अब देखो रे लगू बच्चो सै गुरू रू लगू लेकिन द द्रही दै के कारण ये गुरू हो गया ये हो गया यमाता यगण द्रही गुरू छी गुरू ना गुरू ये हो गया मगण मातारा ये लगू मैं लगू ने लगू नसल सै लगू भै लगू ला गुरू है बच्चो तो ये मैं ने सै ये हो गया सलगम गह गह की मात्र है लगू है लेकिन विसर्गों के कारण गुरू हो गया शी लगू खै लगू ये हो गया भानस भगण री लगू अणी गुरू ये तो हो गया हमारा लक्षन अब हम उदारण देखते हैं बच्चो एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह तेरह है चौदह है पंद्रह है सोलह है सत्रह है बच्चो दै हलंत है तथा मैं हलंत है इसलिए परिगणित नहीं किये जाएंगे अब हम गण बनाते हैं यदा लो के सुक्ष्मम ब्रजती सेहसा तैदेवीपू ल और ता बच्चो ये लगू दा गुरू लो गुरू हमारा क्या हो गया ये गण के गुरू सु अपने आप में गुरू है खशै भी है बाद में गुरू हो गया मैं लगू है लेकिन अनुस्वार के करण गुरू हो गया है ये हो गया मातारा मगण ब्रे एकी मात्र वच्चु लगू, जै लगू, ती लगू ये हो गया हमारा नसल सै लगू, है लगू, सा गुरू सलगम सगण तै लगू, लेकिन दै के कारण गुरू वच्चो, बी लगू, पू लगू भानस भगण ले लगू, ले हो गया ताम, गुरू हो गया बराबर सत्रह वण इसी प्रकार वच्चो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंदह, सोलह, सत्रह ये हमारे हो गे सत्रह वण अब देखो बच्चो ये लगू, दे लगू, लेकिन रह के कारण गुरू हो गया बच्चो डे गुरू, ये हो गया हमारा यगण वी लगू है, लेकिन चै के कारण गुरू हो गया गुरू, छी लगू, लेकिन नै के कारण गुरू हो गया ने लगू लेकिन अनुस्वार के कारण गुरू हो गया है में समस्किम बच्चों अब हमें चिन लगाने सरलता से आ गए है मगण भे लगू वे लगू ती लगू नगण क्रील लगू तै लगू से ने के कारण गुरू सलगम धा गुरू ने लगू मी लगू भानस भगण वे लगू तै के कारण गुरू बच्चों यहां की जो विसर्ग है उन विसर्गों को रह हो गया है और वो ने के उपर आ गए है प्रे क्रित्या यदवक्रप तदपी समरे खमने न योग फ्रे लगू लेकिन तय के गारण गुरू या गुरू य कि लगू लेकिन दय हलंत के कारण गुरू हो गया मैं बच्चों इसको मैं आपको खोल बताती हूं वे एकी मात्रप कै, हलंत, रै, हल, ए और फिर ये, अनुस्वार, तो इसमें हम इस परकार कहेंगे, व्य के परे कै है, तथा रै के परे अनुस्वार है, इस परकार कहेंगे, वक्रम गुरु, मगण, तय लगु, दय लगु, पी लगु, यह ओ गया, नगण नसल, यो गुरू बच्चो यह हमारे हो गए है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे है, बारह है, तेरह है, चोदह है, पंदरह है, सोलह है, सत्रह है वर्ण, बच्चों, ये हमारे सत्रह है वर्ण हो गए है, नै मे दू, रे किंची, क्षाण, म, पीन, पा, वे रथ, जै, वार्थ, नै बच्चों लगू, मे गुरू, दू गुरू, ये माता, यगन, रे गुरू की लगू, लेकिन अनुस्वार के कारण, चीत तै के कारण गुरू, माता, रा, क्षे लगू, ने लगू, मे लगू, नसल, पी लगू, ने लगू, पा अपने आपमे भी गुरू है बच्चों, ये हो गया सलगम वे गुरू, रे लगू, थे लगू, भानस, जे लगू, वा गुरू यदा लोकी सुक्ष्मम व्रजती, सैसा तद विपुलताम, यदर्धे विछिन्नम भवती, कृत संधानम इवतत, प्रकृत्या यद वक्रम तद अपी, सम्रेखं नै नयोर, नै मे दूरे किंचित, क्षणम अपी, नै पार्षवे रथक जवात नेक्स्ट टूटोरियल में हम इसे आगे के चंद करेंगे, थैंक्यू